हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 9th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 2 work and energy. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर के लिए लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि लेक्चर नंबर 2 में हमने डिस्कस किया था कि वर्क क्या होता है, एनर्जी क्या होती है। एनर्जी की दो types, potential energy and kinetic energy, हमने टोटली आपके लिए एक्सप्लेन किया था। फॉर्मूला कैसे आता है, कैसे उसका डेरिवेशन होता है, एक्सप्लेनेशन किया था। साथ ही में कुछ एग्जांपल्स के माध्यम से भी आपको कुछ समझाने की हमने पूरी कोशिश की थी। तो उम्मीद करता हूं आपने इसके पहले के जितने भी लेक्चर्स हुए सभी देखे होंगे। और बहुत इंपॉर्टेंटली ये भी चीज बता दूं कि दोस्तों फाइनली आज लेक्चर नंबर 3 है, एक और लेक्चर लेकर आऊंगा लेक्चर नंबर 4, तो ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं स्टार्ट करने वाला हूं दोस्तों चैप्टर नंबर 16, जो कि बहुत ज्यादा लोगों का डिमांड आ रहा है, तो आप उसके लिए भी प्रिपेयर रहिएगा। एंड जिन लोगों को चैप्टर नंबर 16 चाहिए था तो उसके लिए भी एक बहुत ही अच्छा खबर रहेगा। तो प्लीज आगे के लोगों को फैला दीजिए ताकि आपको पता चल जाए कि चैप्टर नंबर 2 के बाद सीधा मैं चैप्टर नंबर 16 के पास जाने वाला हूं, क्योंकि ये बहुत सारे लोग के यूनिट टेस्ट में आने वाला है, तो मैं जरूर से उसको कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर के। लेक्चर नंबर 3 है हमारा। इसमें सबसे पहला जो टॉपिक आज के डेट में जो पढ़ना है वो है हमारा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सिंपल और इंटरेस्टिंग भी है। ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। अब ये इतना अच्छा इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि एनर्जी जो होती है ना, एनर्जी ये बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स की होती है। अगर मैं बेसिकली एग्जांपल के तौर पे आपको कुछ एनर्जी अगर लिखाने की कोशिश करूं, आपने देखा होगा, एक आपने सुना होगा मैकेनिकल एनर्जी के बारे में, ठीक है, मैं बताऊंगा हर एक चीज का मीनिंग बताऊंगा, लेकिन मुझे, मुझे पहले लिख लेने दीजिए ताकि मैं आपको बता दूं। मैकेनिकल एनर्जी, उसके बाद आपने देखा होगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं हीट एनर्जी, ठीक है ना, हीट एनर्जी। फिर आपने देखा होगा दोस्तों एक तरीके से साउंड एनर्जी, साउंड एनर्जी, ठीक है। फिर आपने देखा होगा दोस्तों विंड एनर्जी, ठीक है ना, wind energy and so on, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारे टाइप की एनर्जी अगर मैं लिखूंगा तो आज का लेक्चर भी कम पड़ जाएगा, इतने सारे टाइप की एनर्जी होती है। लेकिन बेसिकली चार पांच मैंने कुछ लिख दिया जो कि आप लोगों ने अक्सर सुना होगा, देखा भी होगा। अब यहां पे मुद्दे की बात क्या है, what is this topic means, that is transformation of energy. की तो एनर्जी जो होती है वो अपने आप को क्या करता है, ट्रांसफॉर्म करता रहता है, बदलता होता है। जैसे कि आपको अगर बेस्ट एग्जांपल बताऊं कि कैसे बदलता है, ये सोचने वाली बात ये है, जैसे कि हमारा जो पंखा है, ठीक है ना, अभी जस्ट मेरे ऊपर भी एक पंखा है दोस्तों, जो कि आपको नहीं दिख रहा होगा I guess, लेकिन अगर मैं बात करूं कि पंखा है यहाँ पे एक, ठीक है, तो ये पंखा जो है दोस्तों घूम रहा है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है कि जो पंखा है घूम रहा है, लेकिन ये पंखा घूम कैसे रहा है? बिकॉज ऑफ एक एनर्जी। कौन सी एनर्जी लग रही है इसके ऊपर दोस्तों? इलेक्ट्रिकल एनर्जी, करेक्ट है, समझ में आ रहा है दोस्तों? मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, देखो समझो समझो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों फैन का, कोई भी फैन ले लो, पंखा, कोई भी फैन जब घूमता है तो घुमाने के पीछे उसका रीजन ये होता है कि उसके पीछे बिजली लग रही होती है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी लग रही है। बिना बिजली कोई पंखा चलता है क्या? देखा है आपने? नहीं चलेगा। बिजली यानी कि कोई भी फॉर्म ऑफ एनर्जी हो सकती है, वो सेल भी हो सकता है, एक जो सेल होता है, सेल से भी छोटे वाले पंखे चलते हैं। तो कोई भी फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी होना चाहिए, चाहे वो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे वो सेल का स्टोर्ड फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे वो नॉर्मल रनिंग इलेक्ट्रिसिटी हो, करंट इलेक्ट्रिसिटी जिसको बोलते हैं, ठीक है। मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा ये है कि वो इलेक्ट्रिसिटी से यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चल रहा है, ये सबसे पहली बात। दूसरी बात ये है दोस्तों, ये चल कैसे रहा है, ये घूम कैसे रहा है? तो सवाल ये है दोस्तों कि जब, और जवाब भी साथ में दे देता हूं कि जब हम लोग स्विच ऑन करते हैं, यानी कि जैसे मैंने बटन को ऑन किया, हमारा पंखा का जो ब्लेड्स है वो गोल गोल घूमना चालू हुआ। तो ब्लेड्स क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि बीच में क्या होता है, उसके पीछे एक मोटर होता है। जैसे आपको पता है ये बीच में डंडी होती है और यहाँ पे उसके ब्लेड से समझ लो, ये पहला ब्लेड, ठीक है, ये दूसरा ब्लेड, ठीक है, और ये तीसरा ब्लेड, ऐसे कुछ पंखा होता है आपका, ठीक है। मेरे पास भी ऐसे ही पंखा है, तीन डंडी वाला, किसी का चार डंडी वाला भी होता है, पांच डंडी वाला भी होता है, वो अलग बात है, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे आपने स्विच ऑन किया तो ये जो चीज है ना, अब इसको थ्री में इमेजिन करो, आपके पास पंखा होगा तो इसको इमेजिन करके देखो, तो ये पंखा के गोल वाला जो अंदर का जो चीजें होती है ना, जो मेन मुंडी होता है उसका, ये घूमता है सबसे पहले, ये नहीं घूमते हैं, सबसे पहले ये घूमता है और ये इससे कनेक्टेड है, तो ये जब ये घूमेगा तो ये पंखे के ब्लेड भी घूमेंगे आपस में। लेकिन ये जो चीज घूम रहा है वो क्यों घूम रहा है? क्योंकि उसके अंदर भी एक चीज है, क्या नाम है दोस्तों वो चीज का? वाइंडिंग। कॉपर के वाइंडिंग्स होते हैं। अगर आपने पंखे को खोल के देखा है कभी भी तो कॉपर के वाइंडिंग्स होते हैं। तो जैसे ही कॉपर के वाइंडिंग्स यानी कि एक मोटर होता है इन शॉर्ट, एंड ये मोटर क्या होता है? मोटर इज नथिंग बट एक मैकेनिकल डिवाइस है जिसके अंदर जो एनर्जी होगी वो मैकेनिकल एनर्जी होगी। एक मैकेनिकल चीज है ना, वो मशीन है ना, एक पंखा क्या है, इसके अंदर जो मोटर है, कॉपर वाइंडिंग, ये क्या है, एक मशीन है, यानी कि उसके पास जो एनर्जी है वो मैकेनिकल एनर्जी है। यानी कि हो क्या रहा है दोस्तों, हो क्या रहा है, what is this happening here, कि आपने बिजली चालू किया यानी कि स्विच ऑन किया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी पंखे के पास आया जिसके पास था मैकेनिकल एनर्जी, यानी कि आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट हुआ सबसे पहले मैकेनिकल एनर्जी में, क्योंकि जब जैसे आपने स्विच ऑन किया इलेक्ट्रिसिटी आया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, पंखा घूमने लगा, पंखा घूमने लगा यानी कि वो क्या घूम रहा है, मैकेनिकल एनर्जी की वजह से घूम रहा है, मशीन घुमा रहा है उसको, तो electrical energy is converted into mechanical energy. समझ में आ गया। अब मैकेनिकल एनर्जी घूम तो रहा है, लेकिन बदले में आपको क्या मिल रहा है, आपको मिल रहा है हवा, हवा मिल रहा है, विंड मिल रहा है, यानी कि विंड एनर्जी। यानी कि इन शॉर्ट अगर बात किया जाए कि यहां पे एनर्जी का क्या हो रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन, एनर्जी अपने आप को बदल रहा है, बार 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 एनर्जी जो है बदलता रहता है। यही तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ये टॉपिक से कि हमारा जो एनर्जी होता है वो कभी भी एक जैसा नहीं होता है, वो हमेशा अपने आप को चेंज होता रहता है। And that is the our topics meaning, that is transformation of energy. समझ में आ रहा है कि सबसे पहले यहां पे इलेक्ट्रिसिटी आया यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी आया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी ने मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया, मैकेनिकल एनर्जी ने हमको हवा दे दिया यानी कि विंड एनर्जी हो गया। एक और बेस्ट एग्जांपल बताता हूं। अब जो आसपास हवा चल रहा है, आपको पता है विंड मिल का एग्जांपल देता हूं आपको मैं, ठीक है। विंड मिल आपने देखा होगा, इसको मैं मिटा देता हूं।
विंड मिल आपने सभी ने देखा होगा कैसा होता है, एक डंडी होती है, यहाँ पे एक मोटर ऐसा लगा होता है और इसमें से ब्लेड्स होते हैं, ठीक है ना, इस तरह के। मैं आपको बना के तो नहीं दिखा पा रहा हूँ किस तरह से, ऐसा कुछ ब्लेड्स होते हैं जो कि ये घूमते रहते हैं, आपने देखा होगा ये घूमते हैं, ठीक है ना, ऐसे ऐसे घूमते हैं ब्लेड्स, ठीक है। अब वो ब्लेड्स घूमते हैं दोस्तों, कौन घुमाता है? हवा, यानी कि विंड एनर्जी। अब ये जो विंड एनर्जी जब घुमा रहा है उसको, विंड एनर्जी जब घुमा रहा है तो जब वो घूम रहा है, क्यों घूम रहा है? क्योंकि इसके पास एक मोटर, एक स्पिंडल होता है। यहाँ पे मैंने करीब से देखा हुआ है, मैंने देखा भी हुआ, मैंने इसके ऊपर फोटोज भी डाले हुए मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, आप चेक कर सकते हो जाके। एक ऐसा जगह है जहाँ पे, अ, नासिक के आसपास, ठीक है, वहाँ पे बहुत सारे विंड मिल्स है, वहाँ पे हम लोग फोटो शूट के लिए गए थे, तो वहाँ पे हमने देखा था। तो जब विंड मिल बड़े बड़े होते हैं, बहुत बड़े बड़े होते हैं, आप उसके सामने छोटे दिखाई दोगे, इतने से दिखाई दोगे, ठीक है, इतने बड़े बड़े ब्लेड्स होते हैं उसके। तो जब वो हवा जो है बहुत जोर से घूमता है तो वो ब्लेड्स को घुमाता है। जब वो ब्लेड्स घूमेंगे दोस्तों बहुत तेजी से, तो क्या हो जाएगा, इसके अंदर जो मोटर होगा वो भी घूमेगा। तो यानी कि विंड एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गया, किसमें कन्वर्ट हो गया, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। तो wind energy gets converted into किसमें, मैकेनिकल एनर्जी। अब ये मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, लेकिन दोस्तों ये विंड मिल से मिलता क्या है हमें, ये जो पवन चक्की जिसको बोलते हैं हम लोग विंड मिल, इससे मिलता क्या है हम लोग को मिलता है इलेक्ट्रिसिटी। ये विंड मिल का उपयोग होता है फॉर जनरेटिंग द इलेक्ट्रिसिटी, बिजली बनाने के लिए काम आता है, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो यहाँ पे उल्टा हो रहा है, देखो विंड एनर्जी पहले लिया, विंड एनर्जी से जा रहा है वो मैकेनिकल एनर्जी बन रहा है, और मैकेनिकल एनर्जी से हमें क्या मिल रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, एनर्जी जो है उस, वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रहा है, यानी कि एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह, दूसरे से तीसरी जगह, तीसरा टाइप में कन्वर्ट हो रहा है। तो wind energy gets converted into mechanical energy, mechanical energy gets converted into electrical energy. वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, लेट्स सपोज वो बिजली का हम इस्तेमाल करते हैं, समझ लो हीटर है आपके घर में, हीटर खाना बनाते हैं, खाना बनाने वाला हीटर, इलेक्-, अ, हीटर कुकर भी बोलते हैं उसको। तो नॉर्मली आप क्या कर रहे हो, वो बिजली का इस्तेमाल हीटर में डाल रहे हो, यानी कि हीटर भी एक मशीन हो गया, तो फिर से मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हुआ इलेक्ट्रिसिटी, एंड फिर से वो हीट एनर्जी मिल रही है वहां से, यानी कि जो हीटर है उससे हीट मिल रही है जिससे आप खाना पका रहे हो। तो इन शॉर्ट पहले विंड एनर्जी था, विंड एनर्जी से मैकेनिकल बना, मैकेनिकल से फिर इलेक्ट्रिकल बना, इलेक्ट्रिकल से फिर मैकेनिकल हो रहा है, मैकेनिकल से हीट मिल रहा है, हीट से हम लोग कुछ बना रहे हैं। चाहे हम लोग ऐसे ही जो है वो बहुत सारे काम करवा सकते हैं, अलग-अलग अप्लायंस का अलग-अलग काम होता है, अलग-अलग डिवाइस का अलग-अलग काम होता है, और जिससे हम लोग काम करते हैं अपना। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जो टॉपिक है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी, जिसका एक कंक्लूजन ये निकला कि एनर्जी कभी भी एक जगह में एक टाइप में फिक्स होके नहीं रहता है, वो अपने आप को चेंज करता रहता है जैसा जिसका डिमांड रहेगा उसके हिसाब से। And this is all about the topic which is called as, uh, क्या बोलते हैं इसको, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। अब ये इसके अलावा भी बहुत एनर्जी होती है जो मैंने नहीं बताया, केमिकल एनर्जी होती है, हीट एनर्जी होती है, लाइट एनर्जी होती है। बटन चालू किया, इलेक्ट्रिसिटी आया, हमें लाइट मिल गया, रोशनी मिल रहा है ना यहाँ पे, तभी तो आपको दिख रहा है यहाँ पे लाइट है, यहाँ पे लाइट जला हुआ है, दो दो तीन तीन लाइट जला हुआ है, तब आपको दिख रहा है, यानी कि लाइट एनर्जी भी मिल रही है। सन, अ, सन तो जाने तो चलो नेचुरल सोर्स है, लेकिन हीटर भी होते हैं, एसीज होते हैं, ठंडक लगती है, तो वो भी क्या होता है एक तरीके से। बहुत अलग अलग चीजें हैं दोस्तों जो कि आप लोग आगे जाके पढ़ोगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी का तो एटलीस्ट आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार चेंज होता है। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन कैसा पूछता है वो बता देता हूं। आपको एक क्वेश्चन पूछेगा कि write a short note on the transformation of energy. तो आपको बस बताना है कि एनर्जी एक जगह से दूसरे जगह, एक टाइप से दूसरे टाइप में कन्वर्ट होता रहता है। ये कोई भी एक एग्जांपल लो, जैसे मैंने विंड मिल का बताया, तो कोई भी एक एग्जांपल देके एक्सप्लेन कर दो, देखो पहले ऐसा था, उसके बाद ये इसमें कन्वर्ट हुआ, उसके बाद ये इसमें कन्वर्ट हुआ, और ये चलता ही रहता है ताकि हम लोग को फायदा पहुंचा सके। कोई भी एक एग्जाम्पल दो, उसको अपने ओन लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर दो, आपको मार्क्स मिल जाएगा, इतनी गारंटी है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। And last but not the least, एक टॉपिक के ऊपर जाते हैं जिसका नाम है यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक माना जाता है इसको, वो है बहुत ही, अ, एक तरीके से फेमस एक, एक डायलॉग है, वो मैं आपको बताऊंगा अभी, लेकिन वो टॉपिक का नाम क्या है वो मैं लिख दूं, law of conservation of energy, law of conservation of energy, law of conservation of energy. बहुत ही मजेदार और बेहतरीन टॉपिक है, देखना ध्यान से इसको। अब इसका मतलब क्या होता है, एक स्टेटमेंट है, यहां पे मैं लिखाऊंगा नहीं लेकिन मैं आपको बोलूंगा, आप लोग नोट डाउन कर लेना, एक दो बार रिपीट करूंगा, आप लोग इसको नोटबुक में नोट डाउन कर लेना। क्या है दोस्तों स्टेटमेंट, जैसा आपने अभी ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी भी पढ़ा, उसमें से भी आपको समझ में आ जाएगा। क्या बोल रहा हूं, energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted from one form to another form. क्या बोल रहा हूं दोबारा सुनिए कि energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted from one form to another form. अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो एनर्जी होती है, जो भी एनर्जी होती है उसको कोई क्रिएट कर सकता है क्या, कोई एनर्जी को बना सकता है क्या? मुश्किल है, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, नामुमकिन के बराबर है, क्योंकि एनर्जी हर जगह है, हम लोग को बस उसको उठाना है और उसको चेंज करना है। जैसे कि सन हीट एनर्जी पहले से ही है, लाइट एनर्जी पहले से ही है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिसिटी पहले से ही बस बना रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। यानी कि एनर्जी जो होती है उसको हम लोग क्रिएट नहीं कर सकते, it can, energy can neither be created, यानी कि क्रिएट भी नहीं कर सकते और ना ही उसको मिटा सकते। कोई भी एनर्जी को मिटा दो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी आए उसको मिटा दो, खत्म कर दो, इलेक्ट्रिसिटी खत्म होता है क्या कभी? कभी नहीं खत्म होगा, वो एक जगह से दूसरे, दूसरे फॉर्म में जा रहा है। अब बोलोगे सर बिजली चालू करके छोड़ दो, बिजली खत्म हो जाएगा, ऑब्वियसली यार खत्म हो रहा है, लेकिन वो दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर तो हो रहा है, वो भी तो देखो। जैसे मैं बोलूंगा कि मेरे घर में एक दिन मैंने लाइट चालू करके छोड़ दिया, बहुत बिजली खर्चा किया, बहुत बिजली खर्चा किया, समझ लो बिजली खत्म भी हो गया, तो मैंने क्या चालू किया, पंखा चालू किया होगा, लाइट चालू किया होगा, तभी तो बिजली खत्म हो रहा है। तो पंखा चालू किया तो हवा में कन्वर्ट हो गया, विंड एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, लाइट चालू किया तो लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, यानी कि कभी इलेक्ट्रिसिटी तो खत्म हुआ लेकिन उसने अपने आप को ट्रांसफर कर दिया किसी और फॉर्म ऑफ एनर्जी में। तो वही बता रहा हूं कि एनर्जी कभी भी क्रिएट नहीं हो रहा है, ना कि कभी खत्म हो सकता है, डिस्ट्रॉय भी नहीं हो सकता, लेकिन वो एक फॉर्म से लेकर दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट जरूर हो सकता है। तो that is the main law of conservation of energy, that is energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted from one form to into another form. ये आपको याद रखना है, एकदम याद है। देखो बचपन में नाइन्थ में पढ़ा था शायद मैंने भी, ये जो मैं बोल रहा हूं ना, आज तक कभी दोस्तों इसके बाद नहीं पढ़ा, अभी भी याद है, बस आपका अभी जब पढ़ाने के पहले बुक खोल के देखा तो याद आ गया। ये चीज ऐसी चीज होती है, इस तरह से पढ़नी चाहिए दोस्तों। हमने भी उस तरह से पढ़ी थी बचपन में, दैट्स वाई कंसेप्ट क्लियर है मेरा बहुत सारी चीजों में, एटलीस्ट टेंथ तक का, इलेवंथ तक का तो कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर है, बाकी इंजीनियरिंग का तो मेरा है ही दोस्तों, जो कि आपको पता ही है। लेकिन आप लोगों को मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं दोस्तों ये सब कंसेप्चुअल नॉलेज, क्योंकि अगर आपने ये कंसेप्ट पढ़ लिया ना, फ्यूचर में आपको यार इतना लाइक मजा आएगा ना कि यार मेरे को हर एक चीज का डीप में मतलब पता रहेगा। आप लोग को कोई पूछेगा तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि ये ऐसा है तो क्यों है। आप बता सकते हो, अपने बच्चों को बता सकते हो, अपने कलीग्स को बता सकते हो, और अपने जॉब में जब जाओगे आप आगे बढ़ोगे, कुछ रिसर्च कर सकते हो, साइंटिस्ट बन सकते हो आप लोग। इतना यहाँ पे मेहनत कर रहा हूं आप लोग के लिए, ठीक है दोस्तों। तो प्लीज ये मेहनत को वेस्ट मत होने दीजिएगा प्लीज़, कुछ अच्छा अपने लाइफ में जरूर से कीजिएगा और अच्छे मार्क्स लेके आएगा, और क्रेडिट थोड़ा सा दे देना बस कि हाँ यार थोड़ा सर ने हेल्प किया बस, और कुछ नहीं, बाकी तो आपके हाथ में ही है सब कुछ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ समझ में आ गया। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक है, एनर्जी का, law of conservation of energy का। समझ लो एक पेंडुलम है, पेंडुलम पता है ना आपको, पेंडुलम। तो ये बॉब जो होता है, ये घंटा जो होता है, ये इधर उधर घूमता है, टंग टंग टंग, आपने सुना होगा आपके घर में पेंडुलम अगर होगा तो, तो ये जो है घूमता रहता है, ऐसा ऐसा घूमता रहता है, घूमता रहता है। तो कभी देखा है आपने ये, ये घूमता जब रहता है तो आके जब रुकता है दोस्तों, तो ये रुकता क्यों है? क्योंकि इसके आसपास कुछ टकराने वाली चीज होती है, यहाँ पे कुछ आसपास क्या होता है, कुछ ब्लॉकेज जैसा चीज होती है, तब जाके वो उससे टकराता है। तो समझ लो वो टकराने वाली चीज रही ना, अगर वो सिर्फ ओपनली फ्री करके छोड़ दिया जाए तो कभी रुकेगा ही नहीं दोस्तों, क्योंकि उसको कोई रोकने वाला है ही नहीं। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो यहाँ पे क्या हो रही है, एनर्जी खत्म ही नहीं हो रही है, तो एनर्जी शुरुआत भी नहीं हुई, खत्म भी नहीं हुई, बट वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जा सकता है, यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यही था हमारा आज का छोटा सा टॉपिक दोस्तों, law of conservation of energy. Definition मैंने नहीं लिखाया, लेकिन मैंने मुंह से बोल दिया, तो आप लोग उसको स्लो करके नोट डाउन कर सकते हो अपने नोटबुक में और अपना नोट्स बना सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो आज हमने दो टॉप टाइप के टॉपिक्स पढ़े, एक तो पढ़ा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी, दूसरा पढ़ा that is law of conservation of energy, that is the most important thing in the whole chapter. Work and energy तो इंपॉर्टेंट था, लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछता है, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करूंगा, एक और लेक्चर लेकर आऊंगा, यानी कि लेक्चर नंबर 4 लेकर आऊंगा, जिसमें बचे हुए टॉपिक है फ्री फॉल एंड पावर, ये दोनों ही कंप्लीट कराऊंगा। एंड पावर तो बहुत मजेदार है, आपको बहुत मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.